Salar Jung museum की स्टेचू जो एक तरफ से कंवारी लड़की और आईना में देखने से उसी को एक शादीशुदा औरत, और ये एक ऐसा पुतला है जो एक तरफ से जेंट्स दूसरे तरफ से लेडीज़।
2,000 years later.
अस्सलामुअलैकुम and hello everyone, welcome back to my another vlog. तो हैदराबाद में हम लोग जिस होटल में स्टे किए थे उसको चेकआउट करके हम लोग आ गए थे दूसरे वाले होटल में, और यहाँ के रेस्टोरेंट में हम लोग नाश्ता करके आज हम लोग जाएंगे थर्ड इंटरनेशनल म्यूज़ियम देखने, जो Salar Jung museum है। और इसमें जितनी भी सामान है वो वन मैन कलेक्शन है। हैदराबाद के दूसरे होटल का रूम बहुत अच्छा मिल गया था, वही आपसे शेयर कर रही हूँ। और ये स्मार्ट लॉक है जो की से नहीं कार्ड से खुलता है, और मुझसे लॉक हो गया था तो होटल वाले भैया आकर किंग की से मेरा डोर खोल दिए। और यहाँ पे एरम दिखा रही है आपको रूम, क्योंकि इस रूम में रहना है एक दिन पर बहुत ही अच्छा मिल गया था। और सामने विंडो है जो मतलब एरिया है, लोकल एरिया वो नज़र आता है, उससे और भी मतलब अपना इलाका जैसा ये होटल लग रहा था और रूम भी।
Wow, nice. Come, come.
Room यहाँ मिल गया है और अच्छा रूम भी है और अच्छी हालात में भी है, मतलब सब सामान इसका अच्छा है, टूटा फूटा भी नहीं है, पुराना भी नहीं है। और सामने ये विंडो है जिससे लोकल एरिया नज़र आ रहा है, जिससे रूम और होटल दोनों अपना जैसा लग रहा है। नहीं तो मुझे होटल में बहुत डर लगता है। होटल के रूम में तो बड़ा सा टीवी दे देता है पर कोई काम का नहीं होता है, पर यहाँ जो है एलेक्सा काम कर रहा है, जिसमें एरम अपने मनपसंद का वीडियो कार्टून देख सकती है। और यहाँ पे विजिबल अलमीरा दिया हुआ है जिसमें कोई भी सामान आप रख सकते हैं और रख कर भूलेंगे नहीं, नज़र आएगा आपका इसमें क्या सामान है, फिर लेने वक्त आसानी पड़ जाएगा। तो मैं यहाँ पे बैग रख दी हूँ और जितने सामान हम लोग पैक करके लाए हैं उस वाले होटल से सब पैक ही रह के, अनपैक कुछ नहीं करना है क्योंकि दूसरा दिन ही हम लोग को निकल जाना है।
और यहाँ डेस्क बना हुआ है अपर अलॉयर, तो हस्बैंड अपना लैपटॉप रख के आसानी से काम कर सकते हैं। और बाथरूम का डोर देखिए फुल्ली मिरर है, जिसमें आप अपने आप को तैयार करके
ऊपर से नीचे तक अपने आप को अच्छे तरीक़ा से देख सकते हैं इस मिरर में, जहां मैं नज़र आ रही हूं अनम को लेकर वीडियो करते हुए। पहला दिन हैदराबाद में हम लोग को रूम अच्छा नहीं मिला, पर ये वाला अच्छा मिल गया है। पर हम लोगों को ज़्यादा दिन रहना नहीं है इस रूम में, एक दिन रहना है। उस वाले होटल से हस्बैंड और बच्चे तैयार होकर आए थे, मैं नहीं हुई थी क्योंकि बच्चों को तैयार करने में टाइम चला गया था, तो मैं यहाँ आकर तैयार हुई हूँ। और ये होटल का रिसेप्शन एरिया है जिसमें जो ये सब सामान रखे हुए हैं सौ पीस में जो सेल के लिए है।
जिसमें ओरिजिनल पर्स माला, candle stand, T shirt, wash ये सब है इस ऑफिस में रखा हुआ, एकदम शाही लग रहा है और बहुत ही एक्सपेंसिव भी है। तो यहाँ पे हम लोग कुछ देर बैठे हुए थे होटल के रिसेप्शन एरिया में, जहाँ बहुत ही प्यारा आपको जो ये वॉल वॉच नज़र आया, जो बहुत ही यूनिक लग रहा है। इसी तरह का वॉच देखने हम लोग सलार म्यूज़ियम जाएंगे, जो 200 साल पुराना है। होटल के रिसेप्शन एरिया में इसीलिए बैठ के हैं कि होटल का कुछ फॉर्मेलिटी है वो पूरा कर रहे हस्बैंड और उनके दोस्त। उसके बाद हम लोग यहाँ आ गए Salar Jung museum. तो Salar Jung museum Hyderabad में मोस्ट इम्पॉर्टेंट हिस्टोरिकल प्लेस है। तो हिस्टोरिकल प्लेस को कोई इतना इम्पोर्टेंट ज़्यादा देता नहीं है, बहुत कम ही लोग हैं जो हिस्टोरिकल प्लेस में इंटरेस्ट रखते हैं, तो जो रखते हैं वो कंटिन्यू रहें। तो चलिए मेरे साथ जानते हैं इस म्यूज़ियम का हिस्ट्री। तो इस म्यूज़ियम Salar Jung museum को नवाब मीर यूसुफ अली खान ने बनवाया था और इसकी ओपनिंग जवाहरलाल नेहरू ने की थी 1551 में। हैदराबाद के Salar Jung museum में जितने भी सामान हैं आपको वो world largest one man collection है। वो मैन है नवाब मीर यूसुफ अली खान। तो ये सब चेयर टेबल डाइनिंग टेबल देखिए कितने ज़माने से है, मतलब नाइनटीन सेंचुरी का ये सब जो है आपको फर्नीचर नज़र आ जाएंगे, जो अभी भी बहुत अच्छी हालात में है। और फर्नीचर का बाउंड्री में कितने अच्छे से ये खूबसूरत डिज़ाइन किया हुआ है, वो भी हाथों का डिज़ाइन है ये सब। ये सब चेयर टेबल जो है नाइनटीन सेंचुरी का है। वुडन चेयर टेबल है वो भी साउथ इंडिया का नाइनटीन सेंचुरी का। और ये जो नज़र आ रहे हैं ये नाइनटीन ट्वेंटी सेंचुरी का दरी है, मतलब कारपेट, जिसमें इतनी बारीकी से काम किया हुआ है कि एनिमल का जो आपको जो नेल है वो भी एकदम बारीकी से नज़र आ रहा है। ये सिल्क का साड़ी और स्कार्फ है, ये भी नाइनटीन सेंचुरी का है। और यहाँ देखिए निज़ाम के दौर का हुक्का जो डिफरेंट टाइप का है। और यहाँ भी ये सिल्क साड़ी यानी स्कार्फ जो अभी भी इतनी अच्छे हालात में, इसका कलर कितना अच्छा, अभी भी ख़राब नहीं हुआ है। तो अब हम लोग देखेंगे Salar Jung museum में हाथी के दांत के बने हुए सामान। तो देखिए कितनी बारीकी से बनाया गया है, हाथी से बनाया गया है ये सब। ये तलवार नज़र आ रही है, ये भी हाथी के दांत से बना हुआ है और हाथी के दांत में कितनी बारीकी से जो है काम किया गया है। बिलीव नहीं हो रहा है ये सब हाथी के दांत का बना हुआ है और हाथी के दांत में इतनी बारीकी से काम किया हुआ है। अनबिलीवेबल कि हाथी के दांत में भी इतनी बारीकी से काम हो सकता है। ये सब आर्किटेक्चर का कमाल है।
ये सब जो टॉयज़ नज़र आ रहे हैं ये सब भी हाथी के दांत का बना हुआ है। ये देखिए ये कितनी बारीकी से बना हुआ है हाथी के दांत में। एक एक चीज़ यहाँ पे जो आपको नज़र आएगी ये हाथी के दांत का, हाथी का दांत का पंखा भी है। ये बॉक्सेस के ऊपर मैट नज़र आ रहा है, ये भी हाथी के दांत का बना हुआ है। तो टॉयज़ वगैरह तो थोड़ा समझ भी आता है कि हाथी के दांत का हो सकता है, पर मैट देख के तो एकदम बिलीव नहीं हो रहा है कि ये हाथी के दांत का बना हुआ है। यहाँ बहुत सारे चाइनीज़, जापानीज़, इंग्लिश और नेपाली एगोरीज मिल जाएंगे जो हाथी के दांत के बने हुए हैं। उस वक्त के आर्किटेक्चर का कमाल है कि इतनी बारीकी से ये सब बनाया हुआ है, इतनी बारीकी से डिज़ाइन किया हुआ है। और ये सब जो कलरफुल पुतला नज़र आ रहा है ये सब भी हाथी के दांत के ही हैं। अब हम लोग चलते हैं Salar Jung museum का मोस्ट अट्रैक्शन वाला जगह चीज़ देखने, जो ये घड़ी है 200 साल पुराना। तो इतने सारे यहाँ पे पब्लिक जमा हो गए हैं इस घड़ी का टाइम देखने के लिए, जो हर एक घंटे में इस घड़ी को घंटा बजाता है एक पुतला। ये 200 साल पुराना घड़ी को मंगवाया गया था इंग्लैंड से, पर असेंबल किया गया था कोलकाता में। इस घड़ी के 350 पार्ट है। इस घड़ी में एक ऐसा मैनेजमेंट फिट है जिसको हर एक घंटा होने में 3 मिनट बाकी रहता है तो इसके अंदर से एक दाढ़ी वाला आदमी निकलता है दरवाजे के पीछे से। जब मिनट का कांटा 12 पे जाता है तो वो घंटा बजाकर फिर अंदर दरवाजे के चला जाता है। और उसी के साइड में एक जो और पुतला होता है जो लोहार शेप में होता है और वो हर वक्त अपना जो है हथौड़ा बजाते रहता है। ये Salar Jung museum का बहुत ही अट्रैक्शन वाला चीज़ है ये घड़ी। ये सब जो वाइट marble में पुतला नज़र आ रहा है ये नाइनटीन सेंचुरी में इटली से मंगवाया गया था मुग़ल के दौर में।
तो जी फ्रेंड चलिए चलते हैं, देखते हैं Veiled Rebecca को। तो ये एक तरफ से कंवारी लड़की नज़र आती है और इसी का दूसरा हिस्सा जो मिरर में नज़र आता है वो शादीशुदा औरत की तरह नज़र आती है। तो उस वक्त के आर्किटेक्चर का ये कमाल है कि एक पुतला में दो रूप दे दिया है, कुछ इस तरह से देखिए। तो चलिए चलते हैं मेरे साथ सेवनटीन सेंचुरी का गन देखने। तो ये सब देखिए अलग-अलग तरीका का गन है उस दौर का, और कितना ब्यूटीफुली डिज़ाइन किया हुआ है और कितना लंबा ये वाला गन सब है। और ये देखिए फुल्ली जो है आयरन का बना हुआ है जिसको पहन के युद्ध में जाया जाता था।
और ये सब जो तलवार नज़र आ रही है आपको, ये सेवनटीन सेंचुरी की तलवार है, जिसमें औरंगज़ेब की तलवार, बहादुर शाह की तलवार है और सबसे लंबी तलवार औरंगज़ेब की है जो पाँच फीट की है। अब हम लोग Salar Jung museum के सेकेंड फ्लोर पे हैं, जो बहुत ही खूबसूरत गैलरी है और सेवेंटी टू नाइनटीन सेंचुरी के आपको यहाँ पे फर्नीचर नज़र आ जाएंगे। ये सेवनटीन सेंचुरी का डाइनिंग टेबल है राजा महाराजा के दौर का, जिसमें वो खाना खाया करते थे। ये पालकी जिसमें उनकी रानियाँ जो है सफ़र करती थी। सेवेंटी टू नाइनटीन सेंचुरी का है, अलग अलग डिज़ाइन का है और मुग़ल के दौर का है ये सब। तो ये सेकंड फ्लोर पे बहुत ही खूबसूरत गैलरी है, जो राजा महाराजा का जो है हम लोग चेयर, टेबल, डाइनिंग टेबल और पालकी वगैरह देखने पा रहे हैं। ये सब जो नज़र आ रहे हैं ये नाइनटीन सेंचुरी के सेंट बॉक्स है, जो डिफरेंट टाइप के हैं, कितने ही अलग अलग हैं, जो अभी इस तरह का मिलता भी नहीं है। ये सब राजा महाराजा के दौर का है। ये जो गैलरी आपको नज़र आ रही है ये Salar Jung museum का पूरा बाहर का लुक है।
ये छोटे छोटे जो खंजर नज़र आ रहे हैं उस दौर के हथियार हैं जो राजा महाराजा अपने पास रखा करते थे।
और यहाँ देखिए मुग़ल के दौर में यूज़ होने वाला रेहल। और ये सब जो नज़र आ रहे हैं ये हुक्का पाइप से एटीन सेंचुरी का। और ये जो कफ नज़र आ रहे हैं ये मुग़ल के दौर का मेडिसिन मेजरिंग कफ है। और ये मुग़ल के दौर का तस्बीह।
इस तरह से आपको बहुत से यूनिक यूनिक सामान मिल जाएंगे जो एक आदमी का सब कलेक्शन किया हुआ है और इस म्यूज़ियम में रखा हुआ है, वो भी 18, 17, 19 सेंचुरी का। यहाँ तक कि इस म्यूज़ियम Salar Jung museum में आपको औरंगजेब शाहजहाँ का तलवार भी नज़र आएगा। और ये जो बर्तन नज़र आ रहे हैं उस दौर के सेवनटीन सेंचुरी के जो है सिल्वर के सब बर्तन हैं। तो जी चलिए इस वीडियो में आपको नाइनटीन सेंचुरी के आर्किटेक्चर का कमाल नज़र आएगा जो इस पुतला में है, जो एक तरफ से आपको राजा या बोल लीजिए जेंट्स नज़र आ रहे हैं और दूसरी तरफ से जो इसको मिरर में देखा जाता है तो एक प्रिंसेस लड़की नज़र आ रही है। तो उस दौर के आर्किटेक्चर का ये कमाल है कि एक पुतला को दूसरा रूप दे दिया है लेडीज़ और जेंट्स का। और ये वाला हिस्सा यूरोपियन पेंटिंग गैलरी है जिसमें आपको मोनालिसा, नेपोलियन बोनापार्ट की भी जो पेंटिंग इसमें मिलेगी। Salar Jung museum में नाइनटीन सेंचुरी के आर्किटेक्चर का जो हाथों का कमाल है वो एक दो जगह नहीं, मुल्क के बहुत से अलग अलग जगहों से मंगवा कर रखा गया है। Salar Jung museum आ रहे हैं तो इसी तरह इसके अंदर आकर ऊपर ऊपर देखकर अपना टाइम वेस्ट नहीं करें। यहाँ आकर एक एक सामान को आप देखेंगे तो एक अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे और हिस्ट्री का जो है एक बहुत ही खूबसूरत पार्ट आपको इस म्यूज़ियम में देखने मिलेगा। तो इस puja vacation का ये लास्ट वाला वीडियो है 2023 का और ये Salar Jung museum हम लोग का लास्ट डेस्टिनेशन था। यहाँ होने के बाद हम लोग आ गए थे सदाब, जो फेमस है हैदराबाद का होटल, उसमें जहाँ पे हैदराबाद का ए वन बिरयानी मिलता है। और यहाँ से खाना खाने के बाद हम लोग का वीडियो यहीं पे होता है एंड। I hope मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। तो इस साल का puja vacation हम लोगों का बहुत ही अच्छा गया। तो हम लोग अराकू वैली, विशाखापट्टनम, हैदराबाद के बहुत सारे इंपॉर्टेंट जगहों को एक्सप्लोर किए, जो बहुत ही अमेजिंग था हम लोगों के लिए, बहुत ही यूनिक था। I hope कि आप लोगों को भी पसंद आया होगा मेरे वीडियो के ज़रिए से।